क्रमचारी पेंसन की बिरोध में एक पितिसन सुप्रीम कोट में फिर दायर। तीन दिनों में पूरे भारत में यह संदेश होना चाहिए, भारत में हर नागरी को आवाज उठानी चाहिए, 2018 का सुधार अधिनियम, सांसदों को पेंसन नहीं मिलनी चाहिए क्योंकि राजनीती कोई नौकरी या रुजगार नहीं बलकि एक निह सुल्क सेवा है, राजनीती एक और बरी गरबरी या है कि अगर कोई व्यक्ति पहले पार्षद रहा हो फिर विधायक बन जाए और फिर सांसद बन जाए तो उसे एक नहीं बलकि तीन-तीन पेंसने मिलती है, यह देश के नागरीकों के सांथ बहुत बढ़ा बिस्वास घात है, जो तुरंत बंध होना चाहिए केंद्रीये वेतन आयों के सांसद सदस्चियों शांसदो का वेतन भत्ता संसोधित किया जाना चाहिए और इनको इंकम टेक्स की दारे में लाया जाए बर्तमान में वे स्वेम के लिए मतदान करके मनमाने धंग से अपने वेतन वह भत्ते बढ़ा देते हैं और फि प्रणाली में भाग लेना चाहिए इलाज बीदेश में भारत में होना चाहिए इनका अगर बीदेश में करवाना है तो अपने खर्च से करवाए अन्य थम मर जाए मुप्त छुट रासन बिजली पानी फोन बिल जैसी सभी रियायत समाप्त होनी चाहिए वे नकिवल ऐसी बह प्रणाली में राजनिताओं के कारण होने वाले बीतिय हानी उनके परिवारू नमांकित ब्यक्तियों संपतियों से वसुल की जानी चाहिए सांसदों को भी समाने भारतियों लोगों पर लागु सभी कानूनों का समान रुप से पालन करना चाहिए नागरीकों द्वारा LPG गैस सबसीडी का कोई समर्पन नहीं जब तक सांसदों और विधायकों को उपलवद सबसीडी संसद कैंटीन में सबसीडी वाले भोजन, सहित अने, रियायते वापस नहीं ले ली जाती संसद में सिवा करना एक सम्मान है, लूट पार्ट के लिए एक आकर्शक करियर नहीं, फ्री रेल और हवाई जहाज की यात्रा सुब्धा बंध हो आम आदमी क्यों उठा इनकी मौज मस्ती का खर्च, यदि प्रतेक व्यक्ति कम से कम 20 लोगों से संपर करता है तो पूरे भारत में अधिकान स्लोगों तक यह संदे स्प्राप्त करने में किवल 3 दिन लगेंगे क्या आपको नहीं लगता कि यह मुद्धा उठाने का सही समय है यदि आप उप्योगत से सहमत है तो इसे फॉर्वर्ड करें यदि नहीं तो बस हटाए आप मेरे 20 प्लस में से 1 है किर्प्या इसे जारी रखें धन्यबाद जय हिंद बंदे मातरम